तो जैसे कि दोस्तों आप लोग जानते ही हैं दोस्तों, अभी तक की सीरीज में हम आपको बहुत सारी चीज़ों को दोस्तों सिखा चुके हैं कंप्यूटर के अंदर, जिसमें आपको डीसीए कोर्स के बारे में बता चुके हैं, डीसीए कोर्स की क्लास वन में आपको क्या सिखाया जाता है, नोटपैड क्या होता है। आज हम दोस्तों डीसीए कोर्स की क्लास नंबर थ्री को शुरू करेंगे, जिसमें हम लोग दोस्तों सीखेंगे wordpad, wordpad क्या होता है। और दोस्तों सबसे पहली बात मैं आपको ये बात बता दूं, ये जो आपको दोस्तों चैनल बनाया गया है ये इसी चीज़ के लिए बनाया गया है ताकि आपको फ्री ऑफ कॉस्ट दोस्तों कंप्यूटर एजुकेशन सिखाई जा सके। तो हमने दोस्तों यहाँ पे wordpad को ओपन कर लिया है। अगर दोस्तों आप या आपका कोई भी दोस्त ऐसा है जो दोस्तों एक कंप्यूटर के सेंटर की फीस अफोर्ड नहीं कर सकता है, तो आप दोस्तों इस चैनल को, इस वीडियोस को दोस्तों उनके संग शेयर करें ताकि दोस्तों वो भी फ्री ऑफ कॉस्ट दोस्तों कंप्यूटर सीख सकें। तो चलिए दोस्तों हम लोग शुरू कर लेते हैं wordpad की आज की क्लास। तो देखिए दोस्तों हमारे पास यहाँ पे wordpad आ गया है। हम यहाँ wordpad 2010 को यूज कर रहे हैं। wordpad ऑलमोस्ट सभी कंप्यूटर के अंदर एक जैसा होता है, चाहे आपके पास विंडोज सेवन हो, टेन हो या इलेवन हो, एक आध दो फीचर्स नया हो जाता है, बाकी सारा सारा सेम रहता है। तो हम यहाँ पे Windows 10 के अंदर यूज कर रहे हैं wordpad. ये आपको बाहर से इंस्टॉल नहीं करना पड़ता है, ये बाय डिफॉल्ट ही कंप्यूटर के अंदर आता है। इसमें आपको कोई भी सॉफ्टवेयर इंस्टॉल करने की जरूरत नहीं पड़ती, क्योंकि ये बाय डिफॉल्ट विंडो के साथ ही इंस्टॉल हो जाता है आपके पीसी या लैपटॉप के अंदर। अब दोस्तों हम यहाँ बात करते हैं सबसे पहले इसके पेज को जूम बढ़ाने के लिए। तो दोस्तों आपकी जूम बढ़ाने के लिए आप टाइम के ऊपर देखेंगे यहाँ पे प्लस हंड्रेड परसेंट लिख रहा है और दोस्तों यहाँ प्लस और माइनस का सिंबल है। यहाँ से आप दोस्तों इसके साइज को बढ़ा सकते हैं और छोटा कर सकते हैं। अगर दोस्तों ये टूल्स आपके पास नहीं आ रहा है तो आपको कैसे लाना है, इसके लिए दोस्तों आपको व्यू में जाना है और यहाँ से स्टेटस बार को ऑन करेंगे। अब देखिए यहाँ पे हमने टिक को हटा दिया तो ये ऑफ हो गया, यानी ये यहाँ से गायब हो गया। और दोस्तों आप फिर से यहाँ पे क्लिक करेंगे तो देखिए आपके पास ये स्टेटस बार यहाँ से आ गया। आप इसको जूम को बढ़ा सकते हैं। जूम आपको इतनी रखनी होती है कि दोनों तरफ से आपको कॉर्नर बाहर का दिखे, पेपर आपका अंदर की तरफ ना जाए। अब दोस्तों हम यहाँ पे अपने कर्जर को रखते हैं, होम पे चलते हैं और यहाँ पे दोस्तों एक साइज सेट करते हैं। नॉर्मली हम यहाँ दोस्तों चौदह या सोलह का ही साइज यहाँ पे सेट करते हैं, इससे बड़ा छोटा हम यहाँ नहीं लेते, क्योंकि जब हम प्रिंटर से प्रिंट आउट निकालते हैं तो सोलह का साइज हमारे पास ऑलमोस्ट बेटर होता है। अब दोस्तों हमें यहाँ पे चाहिए एक लेटर जिसके ऊपर हम दोस्तों आपको सारी की सारी परफॉर्मेंस, इसके सारे सारे टूल्स आपको यहाँ पर करके दिखाएंगे। तो मैं यहाँ पे दोस्तों एक फाइल को ओपन करता हूँ जिस पर मैं दोस्तों आपको सारा कुछ करके दिखाऊंगा। तो दोस्तों मैं फाइल पे चलता हूँ और दोस्तों ओपन कर लेता हूँ कोई भी एक फाइल। तो यहाँ पर आप दोस्तों देखेंगे हमारे पास wordpad के अंदर हमने एक अपना मैटर टाइप किया हुआ ओपन कर ली है फाइल को दोस्तों। अब आप यहाँ देखेंगे दोस्तों हमारे पास ए पॉइंट है, इसका वन है और इसके अंदर ए बी सी डी तीन इसके विकल्प हैं। अब दोस्तों सबसे पहली चीज़ ये हमारी है हेडिंग, हमें इसको हेडिंग बनाना है। तो हेडिंग बनाने के लिए हमें दोस्तों क्या करना पड़ेगा, इसको करना पड़ेगा बोल्ड। तो बोल्ड करने के लिए हम दोस्तों बी पे क्लिक करते हैं, इसको हम यहाँ पे दोस्तों बोल्ड कर लेते हैं। तो आप देखेंगे दोस्तों ये हमारा मैटर बाकी सबसे अलग हो जाता है। अब दोस्तों बात आती है पहली के नोटपैड और wordpad के अंदर अंतर क्या होता है। नोटपैड के अंदर हम दोस्तों किसी भी फॉन्ट के अंदर हेडिंग नहीं बना सकते हैं, किसी भी फॉन्ट के साइज को उस फॉन्ट से अलग नहीं कर सकते हैं। जैसे देखिए अब इसमें क्या है, ये फॉन्ट हमारा डिफरेंट हो गया इन सबसे, लेकिन नोटपैड हमने पूरा खत्म किया था, उसके अंदर कोई ऐसा टूल्स नहीं आया था जिससे कि हम किसी भी मैटर को हेडिंग बना सकें। अगर हम किसी को बोल्ड करते भी हैं तो सारा का सारा मैटर बोल्ड हो जाएगा, लेकिन पर्टिकुलर कोई भी एक लाइन आपकी बोल्ड नहीं होगी। इसमें आप दोस्तों पर्टिकुलर लाइन को कर सकते हैं। साथ ही साथ दोस्तों उसमें आपके पास कोई भी एक ऐसा ऑप्शन नहीं आया था जिससे कि आप दोस्तों वहाँ पे कलर डाल सकें। तो यहाँ पे दोस्तों आपके पास एक कलर का भी ऑप्शन आ जाता है जिसको हम बोलते हैं दोस्तों टेक्स्ट कलर।
अब देखिए दोस्तों, ये हमने अपने पास एक हेडिंग बना ली, अब हम बनाएंगे सब हेडिंग। तो यहाँ पे ए से लेके और बी तक, यानी यहाँ से पहले तक ये सब क्या है, हमारे सब हेडिंग्स हैं, यानी क्वेश्चन के अंदर के क्वेश्चन है और उसके आंसर हैं। तो इनको हमें थोड़ा सा अंदर करना होता है, तो इसके लिए यहाँ यूज करते हैं इंडेक्स। तो देखिए ये हमारा इंडेक्स हो गया, मैटर हमारा अंदर की तरफ चला गया। अब इस क्वेश्चन के ये तीन विकल्प हैं, इनको भी हमें अंदर करना होता है, तो इसके लिए भी हम यहाँ पे इंडेक्स को यूज करते हैं। तो देखिए यहाँ पे हमारे ए बी सी तीन विकल्प हो गए। इसी तरीके से हम दोस्तों दूसरे पर रखेंगे, इसको भी अंदर करेंगे। अब देखिए यहाँ पे डिस्टर्बेंस हो गया, अभी हम इसको सेट कर लेंगे और इसको भी कर दिया, तो हमारा ए पॉइंट सेट हो गया। बी पॉइंट सेट नहीं है, इसके लिए हम यहाँ से इसको बैक कर लेते हैं। तो हम यहाँ बैक करेंगे। अगर ये दोस्तों बिल्कुल सेट नहीं बैठता है तो आप दोस्तों यहाँ पर रख के आप कीबोर्ड से टैब बटन को प्रेस करेंगे तो ये ऑटोमेटिकली इक्वल डिस्टेंस के साथ ही दोस्तों मूव होगा, कम ना बढ़ती। इसके बाद देखिए सी पॉइंट आ रहा है, तो हमने सी पॉइंट के आगे रखा, कीबोर्ड से टैब बटन दबाया, यहाँ रखा, फिर से टैब बटन दबाया। अब देखेंगे आप दोस्तों इसका देखिए ऊपर का क्वेश्चन पूरा इधर आ गया और बाकी का नीचे आ रहा है। अब दोस्तों हमें यहाँ पर कुछ सेटिंग्स करनी होती है, कीबोर्ड से हम कंट्रोल ए करते हैं। यहाँ पे हम दोस्तों फॉन्ट के साइज को नॉर्मली करते हैं चौदह के ऊपर साइज सेट। इसके बाद फाइल पर चलते हैं, पेज सेटअप पर चलते हैं और दोस्तों यहाँ से हम लेंगे ए फोर का पेज। यहाँ पे जो इसका मार्जिन चल रहा है इसको दोस्तों आपको किस में रखना है, इंचेस में या सेंटीमीटर में, वो आप दोस्तों डिसाइड कर सकते हैं अपने अकॉर्डिंग। पहले मैं इसको ओके करता हूँ। अब मैं इसको दोस्तों इंचेस में सेट करता हूँ, तो व्यू के अंदर गया, यहाँ पे आ रहा है हमारे पास यूनिट ऑफ मेजर, इस पर क्लिक करके हम इसको इंचेस में सेट करेंगे। ये दोस्तों कुछ डिफॉल्ट सेटिंग होती है जिनको आपको करना और आपको आना जरूरी है। नॉर्मल तो ठीक होती है, लेकिन अगर कभी बिगड़ जाए तो आप इनको कैसे सेट करेंगे। तो यहाँ पे आप देखेंगे दोस्तों हमने जो मार्जिन अपना सेट कर लिया, अब पॉइंट फाइव फाइव इंचेस पर कर लिया एंड ओके। अब हम ऊपर की तरफ फिर से चलते हैं। तो देखिए दोस्तों हमारा ए पॉइंट सेट है, बी पॉइंट सेट है, अब ये सी पॉइंट सेट नहीं है तो हम अपने सी पॉइंट को यहाँ पर सेट कर लेते हैं। तो देखिए यहाँ पे ईजिली हमारा सी पॉइंट सेट हो जाएगा। अब देखिए जो पैराग्राफ हमारा नीचे जा रहा था वो हमारा ऊपर आ गया, तो हमारा पहला क्वेश्चन सेट हो गया। अब ये क्वेश्चन नंबर दो है, इसमें हम इसको बोल्ड करते हैं, इसमें कलर देते हैं। इसके बाद ये सब हमारी सब हेडिंग है, तो हम इसको फिर से इंडेक्स करते हैं। इसके साथ साथ दोस्तों अब जैसे कि हमने यहाँ पे नंबर जो है वो हमने यहाँ पे दोस्तों मैनुअली डाले हैं। आप दोस्तों चाहें तो ऑटोमेटिकली ले सकते हैं। यहाँ पे आप क्लिक करेंगे और यहाँ पे आप नंबर्स को क्लिक कर देंगे तो दोस्तों ऑटोमेटिकली आपके सामने बुलेट्स के द्वारा यहाँ पर नंबर आ जाएंगे और इसको आप एक बार इंडेक्स करके बाहर एक सीध में कर सकते हैं और इनको जो हमने मैनुअली टाइप करे हैं इनको यहाँ से आप हटा सकते हैं। तो हमने दोस्तों यहाँ से देखिए इनको हम यहाँ पे हटा देते हैं जो हमने मैनुअली टाइप करे हैं, और जो हमने ऑटोमेटिक लिए हैं बुलेट के द्वारा वो हमारे पास ये आ गए। इसी तरीके से दोस्तों हमारे पास सी पॉइंट आ रहा है, सी पॉइंट को भी हम यहाँ बोल्ड करते हैं, इसको कलर कर लेते हैं। इसके बाद इसकी सब हेडिंग्स हैं, इसको भी हम दोस्तों यहाँ से इंडेक्स करके अंदर की तरफ शिफ्ट कर देंगे। तो इस तरीके से दोस्तों हम अपने पेपर्स को यहाँ पर सेट कर लेते हैं। अब दोस्तों यहाँ पर बात आती है इसके बाकी के टूल्स की। तो हम यहाँ दोस्तों इसके बाकी के टूल्स को भी समझेंगे। हम दोस्तों नीचे का जो पेपर है इसको यहाँ से डिलीट कर देते हैं क्योंकि हमें अभी इसकी ज़रूरत नहीं है। अब दोस्तों मान लेते हैं कि ये जो हमारे पास पैराग्राफ है, ये पैराग्राफ हमें यहाँ के बाद यहाँ भी चाहिए, तो हम इसको करते हैं यहाँ से कॉपी और जहाँ पर भी आपको लेके आना है वहाँ पे आप क्लिक करेंगे, अपने पेपर को सेट कर लेंगे और दोस्तों यहाँ पे कर देंगे आप पेस्ट।
आप देखेंगे दोस्तों ये मैटर आपका देखिए यहाँ भी आ रहा है और यहाँ पर भी आ चुका है। अब दोस्तों हमें क्या चाहिए कि ये जो क्वेश्चन नंबर वन है ये मुझे यहाँ नहीं चाहिए, इसके नीचे चाहिए। कभी कभी क्या होता है मैटर को हम जब लिख रहे होते हैं तो बाय डिफॉल्ट हमसे गलती हो जाती है, तो हम इस मैटर को उठा के यहाँ से यहाँ लाना चाहते हैं। कॉपी में क्या होता है वो मैटर वहाँ भी रहता है और दूसरी जगह भी आ जाता है, लेकिन अगर हम कट कमांड को यूज करेंगे तो मैटर वहाँ से हट जाएगा और जहाँ पर आपको लेके आना है वहाँ पर लाके आप पेस्ट करेंगे तो आपका वो मैटर नीचे की तरफ आ जाएगा, यानी वहाँ से हट गया और नीचे की तरफ आ गया। कट और कॉपी किए गए मैटर को हमेशा हम लोग पेस्ट करते हैं। इसके बाद कोई भी लाइन है तो आपको बोल्ड बताया जा चुका है, इसको गहरा करने के लिए इटैलिक थोड़ा सा तिरछा कर सकते हैं आप अपने फॉन्ट को। मैं थोड़ा सा जूम बढ़ा लेता हूँ ताकि आपको ईजिली यहाँ पे दिख जाए। तो देखिए मैं यहाँ पे आई पे क्लिक करता हूँ तो देखेंगे आप फॉन्ट दोस्तों थोड़ा सा टेढ़ा हो रहा है हमारा। यू इसके नीचे अगर आपको अंडरलाइन डालनी है तो आप यहाँ अंडरलाइन डाल सकते हैं। इसके बाद दोस्तों यहाँ पे अगली कमांड जो आती है वो हमारे पास स्ट्रिक थ्रू, इस पर आप जैसे क्लिक करेंगे दोस्तों मैटर आपके सामने कटा हुआ आ जाएगा इस तरीके से कुछ, और इसको दोबारा क्लिक करेंगे तो यहाँ से हट जाएगा। अगर हम दोस्तों फिजिक्स या केमिस्ट्री बतौर हम दोस्तों यहाँ पे कोई भी एक फॉर्मूला वगैरह लिखना चाहते हैं, जैसे मैंने लिखा C H two S O four. दोस्तों मुझे फॉर्मूला क्लियरली नहीं पता है, लेकिन मैं दोस्तों अपने अकॉर्डिंग यहाँ पर समझा रहा हूँ। तो सी एच टू, टू मुझे चाहिए नीचे की तरफ, तो यहाँ पे दोस्तों ऑप्शन आता है सबस्क्रिप्ट का, हम इस पर क्लिक करेंगे तो देखेंगे आप टू नीचे आ गया, और फोर को हमें ऊपर लेना है तो हम यहाँ दोस्तों सुपर स्क्रिप्ट पर क्लिक करेंगे तो मैटर आपका ऊपर चला जाएगा। ऑलमोस्ट आपने देखा होगा कई जगह लिखा होता है, जैसे टेंथ लिखना है हमें तो हम टेंथ लिख के टी एच लिखेंगे, टेंथ क्लास। तो हमें दोस्तों खाली टेंथ को ही ऊपर करना है तो हम टेंथ को सिलेक्ट करेंगे और यहाँ से हम इसको सुपर स्किप कर देंगे तो ऊपर चला जाएगा हमारे पास। इसके बाद दोस्तों हम लोग क्या होता है, कभी कभी पेपर में इंपॉर्टेंट टॉपिक होता है तो हम उसको हाईलाइट कर लेते हैं। तो हमें अगर किसी मैटर को हाईलाइट करना है तो हम यहाँ यूज करेंगे, यहाँ से हाईलाइटर को यूज कर सकते हैं और उसके पीछे कोई भी एक कलर यहाँ पे डाल सकते हैं। तो आप देखेंगे हाईलाइटर कलर आ गया। फॉन्ट का कलर आपको पहले ही बताया जा चुका है। किसी भी फॉन्ट के साइज को अगर आपको इंक्रीज करना है तो आप यहाँ से इंक्रीज कर सकते हैं और डिक्रीज करना है तो डिक्रीज कर सकते हैं। इसी तरीके से यहाँ पे आपके सामने दो विकल्प आते हैं, एक यहाँ पे आता है इंक्रीज इंडेक्स और एक आता है डिक्रीज इंडेक्स। तो आप दोस्तों इसको डिक्रीज इंक्रीज करना चाहें अंदर की तरफ तो आप अंदर की तरफ कर सकते हैं और डिक्रीज करना चाहें बाहर की तरफ तो बाहर की तरफ दोबारा कर सकते हैं। इसके बाद यहाँ पे आपके बुलेट्स हैं जो अभी हम आपको बता चुके हैं, A B C D one two three, जिस फॉर्मेट में अभी आप अपने पैराग्राफ को सेट करके लिखना चाहें वो आप लिख सकते हैं। जैसे कि मैंने यहाँ पे ए लिख दिया, अब मैं दोस्तों यहाँ पे एंटर करता हूँ और मैं कुछ भी लिखूंगा तो आप देखेंगे बी सी डी ये ऑटोमेटिकली आपके सामने टाइप होता रहेगा। अगर मैटर आपसे गलत हो गया है, आपको वापस करना है तो आप यहाँ पे अंडू कमांड चला सकते हैं, इससे मैटर आपका वापस रिवर्स हो जाएगा। इसके बाद दोस्तों हमारे सामने ये आते हैं पैराग्राफ। पैराग्राफ यानी कि जो आपका मैटर है, आप यहाँ इंडेक्स से एक एक स्टेप सरकाते हैं। अगर आप चाहते हैं एक ही बार में आपको शिफ्ट करना है मिडिल में तो आप मिडिल में ले सकते हैं, राइट में तो आप राइट में ले सकते हैं। ये एक ऑप्शन होता है जस्टिफाई का, ये ऑलमोस्ट लोगों पे नहीं आता है, वो इसका यूज करना जानते ही नहीं है कि इसका करना क्या होता है। तो मैं आपको दोस्तों इसका भी एक यूज समझा देता हूँ। तो देखिए दोस्तों हम यहाँ थोड़ा नीचे की तरफ आ जाते हैं और यहाँ पर हम कुछ एंटर करते हैं और यहाँ पे हम दोस्तों कुछ भी एक नॉर्मली एक पैराग्राफ को टाइप कर लेते हैं।
तो यहाँ पे दोस्तों हमने क्या किया, एक पैराग्राफ को टाइप कर लिया। आपने दोस्तों देखा होगा कि हम जब पैराग्राफ को लिखते हैं तो हमारा जो लेफ्ट हैंड होता है उधर का मैटर बिल्कुल सीक्वेंस में होता है, लेकिन जो राइट हैंड का पैराग्राफ होता है वो हमेशा टेढ़ा मेढ़ा ही होता है। तो इस पैराग्राफ को अगर आप बिल्कुल सीध में लगाना चाहें एग्जैक्ट फिगर के साथ, तो आपको यहाँ पर जस्टिफाई को यूज करना होता है। ये बिल्कुल लाइंस को एक्यूरेट कर देता है दोनों तरफ से, जो आप दोस्तों ऑलमोस्ट अपनी हर एक किताब में लिखे हुए पेजेस को देखते हैं, वही तरीका दोस्तों इसमें यूज होता है। इसके बाद दोस्तों हमारे पास अगला ऑप्शन आता है, ये है हमारे पास पैराग्राफ। ये सेम काम करता है कि आपको लेफ्ट में कितना स्पेस छोड़ना है, राइट में आपको कितना स्पेस छोड़ना है, और दोस्तों आपको फर्स्ट लाइन से कितना स्पेस छोड़ना है, वो आप यहाँ पे दोस्तों सेट कर सकते हैं एंड ओके। तो आपका एक एक इंच का दोनों तरफ से स्पेस छूट के यहाँ पे मैटर आ जाएगा। अब दोस्तों यहाँ पे अगली कमांड आती है हमारे पास पिक्चर की। अगर आपको इस मैटर के संग कोई पिक्चर लगानी है तो आप यहाँ पिक्चर पे क्लिक करिए। कोई भी आपके कंप्यूटर के अंदर पिक्चर पड़ी हुई है तो उस पिक्चर को आप दोस्तों यहाँ पे ऐड कर सकते हैं। देखिए हमने यहाँ पे इसको मिनिमाइज करके दिखाता हूँ। तो देखिए दोस्तों हमारे सामने ये एक पिक्चर हमारे पेज के साथ यहाँ पे जुड़ के आ चुकी है। अब आपको इसको हटाना है तो आप कीबोर्ड से डिलीट की को प्रेस कर दीजिए, इस पर क्लिक करके ये मैटर आपका जो पिक्चर है वो यहाँ से हट जाएगी। इसके बाद दोस्तों ड्राइंग आता है, प्रिंट ड्राइंग। आप दोस्तों ड्राइंग के अंदर कोई भी आप अपने सिग्नेचर वगैरह को लेके आप दोस्तों अगर इसके अंदर लेना चाहें, जैसे मैंने लिख दिया यहाँ पर कृष्ण गोपाल और इसको क्लोज करता हूँ तो देखिए सिग्नेचर हमारे यहाँ पर आ गए। इसका भी सेम पैटर्न है, आप इसको डिलीट करना चाहें तो कीबोर्ड से आप यहाँ डिलीट कर सकते हैं। अगर आप डेट एंड टाइम डालना चाहते हैं तो यहाँ पर डेट एंड टाइम के बहुत सारे फॉर्मेट दिए जाते हैं। कोई भी एक फॉर्मेट जो आपको यूज करना है वो आप यहाँ से यूज कर सकते हैं, उसी फॉर्मेट में आपकी डेट यहाँ आ जाएगी। जैसे कि आज बृहस्पतिवार है, सितंबर सात दो हज़ार तेईस है, आज जन्माष्टमी का दिन है, तो दोस्तों देखेंगे आप यहाँ पर डेट हमारे सामने आ चुकी है। इसके बाद आता है इंसर्ट ऑब्जेक्ट। आपने कोई भी एक प्रोग्राम है, यानी यहाँ पे आप पिक्चर ले सकते हैं, यहाँ पे आप ड्राइंग की फाइल ले सकते हैं, लेकिन अगर आपने किसी एनी अदर सॉफ्टवेयर के अंदर कोई फाइल बना रखी है तो उसको भी आप दोस्तों इसमें इंसर्ट कर सकते हैं। तो हम यहाँ पे इंसर्ट ऑब्जेक्ट पे क्लिक करते हैं, यहाँ से हम जाते हैं क्रिएट फ्रॉम फाइल। आपको अगर फाइल बनानी है एंड टू एंड तो आप यहाँ से ले सकते हैं डायरेक्टली, आपके सामने जब बहुत सारे प्रोग्राम आते हैं, लेकिन हमें अगर बनी बनाई लेनी है तो हम जाएंगे क्रिएट फ्रॉम फाइल पर। यहाँ से हम ब्राउजर पर क्लिक करेंगे, जो भी आपकी फाइल दोस्तों बनी हुई होगी, जैसे देखो तो ये हमारी फाइल है माइक्रोसॉफ्ट वर्ड में, आपको सामने दिख रहा होगा डॉट डी ओ सी हमारा माइक्रोसॉफ्ट वर्ड का सिंबल होता है। हमने इस पर क्लिक किया एंड ओके। थोड़ा सा दोस्तों यहाँ पे प्रोसेस करेगा क्योंकि फाइल बड़ी होती है। तो देखिए दोस्तों हमारी फाइल यहाँ पर आ गई। आप इस फाइल के यहाँ पॉइंट्स पर रख के इसको फाइल को अपने को सेट कर सकते हैं, जितना भी छोटा बड़ा करना चाहें। इसके बाद दोस्तों यहाँ पे अगली कमांड आती है फाइंड। आपको कोई वर्ड यहाँ पे फाइंड करना है, जैसे कि हम यहाँ दोस्तों फाइंड पे क्लिक करते हैं। मैंने कहा कि भाई मुझे यहाँ पे ढूंढना है कि हमारे पास काइंड कहाँ लिख रहा है, तो हमने यहाँ पे टाइप कर दिया काइंड। अब हम दोस्तों यहाँ फाइंड करते हैं तो देखिए काइंड यहाँ लिख रहा है और इसके बाद कहीं नहीं लिख रहा। मैं कोई छोटा सा वर्ड लिख के देखता हूँ। मैंने कहा suppose then T H E the ढूंढना चाह रहा हूँ, तो देखिए दी यहाँ लिख रहा है, यहाँ लिख रहा है, यहाँ लिख रहा है, यहाँ लिख रहा है, जहाँ यहाँ लिख रहा होगा वहाँ पर आपको दिखा देगा। इसके बाद match whole word on once, तो यहाँ पे देखिए क्लिक करेगा, एक ही बार ढूंढेगा, दोबारा नहीं ढूंढेगा। और अगर आप इसको हटा देंगे तो ये बार बार रिपीट करके इसको ढूंढता ही रहेगा।
इसके बाद मैच केस, अगर हमने यहाँ पर टी एच ई छोटा लिखा है तो ये छोटे को ही ढूंढेगा, बड़े को नहीं ढूंढेगा। जैसे ही देखिए यहाँ पर टी एच ई लिख रहा है हमारे पास, ये लिख रहा है। अगर मैं यहाँ पर दोस्तों इसकी टी को बड़ा कर दूँ, जैसे मैंने टी यहाँ पर कैपिटल में लिख दिया, तो देखिए टी मेरा कैपिटल है, मैंने मैच केस पे क्लिक कर रखा है, मैं इसको ऊपर रखता हूँ। अब देखिए इस वाले को कोई नहीं ढूंढेगा क्योंकि कहीं पर भी इसको टी बड़ा नहीं मिल रहा है। यहाँ पे भी देखेंगे आप दी छोटा लिख रहा है, यहाँ पर भी दी छोटा है, तो इसको ढूंढेगा ही नहीं अब कि इसके पास दी कहीं नहीं लिख रहा है। तो आपको दोस्तों इस टिक को हमेशा बंद करके रखना है और आप फाइंड कर सकते हैं, ये आपको ढूंढ के दिखा देगा। इसके बाद रिप्लेस, आपको किसी वर्ड को बदलना है तो जैसे हमने कहा कि हमें भाई दी को ही बदलना है, हमने कहा दी को चेंज कर दीजिए थ्री में, तो हमने दी को चेंज करना है किसमें, थ्री में। और हम रिप्लेस एक ही को बदलना है तो हम रिप्लेस पे क्लिक करेंगे, और अगर हमें सभी को बदलना है तो हम रिप्लेस ऑल पे क्लिक करेंगे। हमारे सारे के सारे वर्ड देखिए थ्री में कन्वर्ट हो चुके हैं, जहाँ भी हमने दी लिखा था। आपको वापस करना है तो आपको थ्री जो आपके पेपर में लिखा हुआ है मैटर में वो आपको ऊपर लिखना है, और जो आपको लाना होता है वो आपको नीचे लिखना होता है। तो हमने दी नीचे लिख दिया एंड रिप्लेस ऑल, फिर से आपका मैटर पहले जैसा हो जाएगा। इसके बाद सिलेक्ट ऑल, पूरे मैटर को एक ही बार सिलेक्ट करके आप डिलीट, कट, कॉपी, पेस्ट कुछ भी कर सकते हैं, और वापस लाना है तो अंडू कर सकते हैं। इसके बाद हम चलते हैं दोस्तों व्यू में। हमारा दोस्तों होम के सारे टूल्स क्लियर हो गए। व्यू में आप दोस्तों इसकी जूम आउट कर सकते हैं, यानी इसको छोटा कर सकते हैं, और जूम इन इसको बढ़ा सकते हैं। नॉर्मल करना है तो आप यहाँ हंड्रेड परसेंट कर दीजिए, हंड्रेड परसेंट पर पेपर आपका सेट हो जाएगा। हम थोड़ा सा और इसको जूम इन कर लेते हैं। इसके बाद यहाँ पे देखिए रूलर आ रहा है, आपको रूलर चाहिए तो आप रखिए, नहीं चाहिए तो आप यहाँ टिक हटा सकते हैं। ऐसे स्टेटस बार मैं आपको बता चुका हूँ। ब्रैप नो ब्रैप, यानी कि मैटर में कहीं ब्रैप ही ना हो, मैटर आपका लिखता चला जाए। तो देखिए मैटर आपका आउट ऑफ सिक्वेंस यहाँ पे चलता चला जाएगा। मैं देखिए स्पेस दबा लेता हूँ और देखेंगे आप दोस्तों तो पेपर आपका आउट ऑफ सिक्वेंस यहाँ चलता चला जाएगा। देख रहे हैं आप दोस्तों पेपर के रूलर के बाहर तक आ चुका है। अगर हम इसको दोस्तों ब्रैप टू विंडो करते हैं तो ये केवल विंडो के पेज के अकॉर्डिंग चलेगा, लेकिन दोस्तों ये फॉर्मेट भी हम लोग नहीं रखते हैं। अगर आप दोस्तों wordpad पे काम करते हैं तो आपको दोस्तों ब्रैप टू रूलर पर क्लिक रखना चाहिए ताकि आपका काम सही से हो सके। इसके बाद यहाँ पर दोस्तों मेजर्स ऑफ यूनिट होती हैं कि आपका जो पैमाना है वो किसमें चले, इंचेस में चले, सेंटीमीटर में चले, पॉइंट में चले या पिक्स में चले। तो आपको दोस्तों जिसमें भी रखना है उस पर आप क्लिक कर देंगे तो यहाँ पर देखेंगे दोस्तों रूलर आपका चेंज हो जाएगा। इसके बाद दोस्तों हम फाइल पे चलते हैं। फाइल के ऑलमोस्ट सारी कमांड वही है जो हमने दोस्तों आपको नोटपैड के अंदर सिखाई थी। न्यू यानी एक नया पेज लेना है, ओपन आपको कोई सेव फाइल को ओपन करना है। सेव आप जानते ही हैं फाइल को सेव करने के लिए। सेव एज, सेव की हुई फाइल को अगर आप किसी डुप्लीकेट नाम से सेव करना चाहें तो आप दोस्तों सेव कर सकते हैं। साथ ही साथ इसमें एनी अदर बहुत सारे फीचर्स भी हैं, इनके अकॉर्डिंग भी आप दोस्तों अपनी फाइल को सेव कर सकते हैं। प्रिंट, अगर आपको प्रिंट आउट निकालना है, पेज सेटअप, पेपर का मार्जिन सेट करने के लिए। सेंड टू मेल, अगर आप इसको मेल पर सेंड करना चाहें तो आप मेल टू सेंड कर सकते हैं। यहाँ पे आता है अबाउट wordpad, आपका जो wordpad है वो कौन सा चल रहा है यहाँ पे आपको दिखा देगा। Windows 10 का आपका दोस्तों wordpad यहाँ पे चल रहा है। इसके बाद दोस्तों लास्ट में आपके सामने कमांड आती है एग्जिट, इसको बंद करने के लिए। I hope दोस्तों आपको समझ में आया होगा कि हम दोस्तों अपने कंप्यूटर या लैपटॉप के अंदर wordpad को यूज करते हैं तो दोस्तों किस तरीके से यूज करते हैं। अगली वाली वीडियो में हम दोस्तों सीखेंगे wordpad के अंदर दोस्तों हिंदी टाइपिंग कैसे सीखी जाती है। तो हम मिलते हैं दोस्तों आपसे अपनी अगली वीडियो में। आज के लिए इतना ही, नमस्कार दोस्तों।